हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। इस वीडियो में हम haryana police महिला कांस्टेबल का जो आपका मॉर्निंग शिफ्ट का एग्ज़ाम हुआ था वो पूरा पेपर हल करेंगे। तो वीडियो में बने रहना और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक, हरियाणा का वह जिला जिसमें 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम बाल जनसंख्या अभिलिखित की गई है। सही उत्तर होगा इस प्रश्न का आपका ए, पंचकुला। प्रश्न नंबर दो था आपका मैथ से, यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका बी, चार सौ। प्रश्न नंबर तीन पूछा गया है, अग्नाशय रस में कौन सा एंजाइम उपस्थित है जो पाश्चरीकृत वसा के टूटने के लिए उत्तरदायी होता है? तो ये होता है आपका लाइपेज। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। प्रश्न नंबर चार, haryana police सेवा में विभिन्न राजपत्री और अराजपत्री पदों पर सीधी भर्ती डैश के माध्यम से की जानी चाहिए। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा सी, राज्य स्तरीय पुलिस भर्ती बोर्ड विभाग के द्वारा। प्रश्न नंबर पाँच आपका मैथ से है, यहाँ पे सही उत्तर होगा सी, तीन प्लस का आएगा यहाँ पे। प्रश्न नंबर छः है आपका हरियाणा जीके से, निम्नलिखित में से हरियाणा का कौन सा त्यौहार नव संवत्सर उत्सव के छः दिनों बाद मनाया जाता है और बसोडा त्यौहार कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका सीली सीटे लिखा हुआ है, ये आपका आना था सीली सातम। तो यहाँ पे जो डी आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर सात, यदि एक पंक्ति में विजय का स्थान आगे से तेरहवां और पीछे से छः है तो पंक्ति में कितने लोग खड़े हैं? तो दोस्तों इन दोनों को जोड़कर एक माइनस करना था, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका अठारह रहेगा। बी जो था वो आपका सही उत्तर था। प्रश्न नंबर आठ, डैश विशिष्ट क्षेत्र में चार या अधिक लोगों के एकत्र होने पर रोक लगाता है, तो ये लगाता है आपका आईपीसी की धारा एक सौ चौवालीस। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का ए जो है वो आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर नौ है, तो ये आपका साइंस का क्वेश्चन था। फिर आपका प्रश्न नंबर दस, मस्का डोमेस्टिका किस वर्ग से संबंधित है? तो ये है आपका कीड़ा मकोड़ा होता है ये, तो ये आता है आपके इनसेक्टा के अंदर। तो यहाँ पे सी जो है वो आपका सही उत्तर होगा। ये दोस्तों रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो ये आप सोल्यूशन कर लेना इसका। प्रश्न नंबर बारह, haryana police की भूमिका और कार्य, तो यहाँ पे आपका सही उत्तर रहेगा डी, ये जो सभी कार्य होते हैं ये haryana police विभाग के अंतर्गत आते हैं। प्रश्न नंबर तेरह, फ़खर ए हरियाणा पुरस्कार डैश के लिए दिया जाता है, तो ये आपका उर्दू साहित्य में दिया जाता है, तो यहाँ पे बी जो आपका सही उत्तर था। प्रश्न नंबर चौदह, हरियाणा सशस्त्र पुलिस में डैश बटालियन होती है, तो ये है आपकी पाँच, यहाँ पे जो है वो सी आपका राइट आंसर रहेगा। फिर आपका ये रीजनिंग का क्वेश्चन था। फिर क्वेश्चन देखिए आपका सोलह, हरियाणा में पुलिस आयुक्तालय की संख्या कितनी है? तो ये आपकी तीन है, यहाँ पे आपका ए जो है वो सही उत्तर होगा।
प्रश्न नंबर सत्रह आपका रीजनिंग से था। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही उत्तर था आपका अट्ठाईस अस्सी। तो बी जो है वो आपका सही उत्तर होगा। तो इसमें क्या था, चार की एक के साथ गुणा, फिर चार की दो के साथ गुणा, फिर आठ की तीन के साथ, तो ऐसे आपका एक एक नंबर बढ़ रहा था। प्रश्न नंबर उन्नीस, तो ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है। तो अर्ध भाग को अगर उल्टा लिख के देखा जाए तो उन्नीसवें स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा, तो ये आपका आएगा एफ। तो यहाँ पे जो है वो ए सही उत्तर था इस क्वेश्चन का। प्रश्न नंबर बीस, निम्नलिखित में से कौन सी गैस सूरों के काटने से पूर्व एनेस्थीसिया के लिए प्रयोग की जाती है? तो ये आपकी की जाती है कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे ए है वो सही उत्तर होगा इस क्वेश्चन का। प्रश्न नंबर इक्कीस पूछा गया है, तोशाम पर्वत पर वायरलेस रिपीटर एंटीना का संकेत क्षेत्र डैश है। तो ये आपका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी क्षेत्र में है। प्रश्न नंबर बाईस आपका इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा जी मैन प्रभाव। तो यहाँ पे ए जो है वो आपका सही उत्तर होगा। हरियाणा सरकार के रीडिंग मिशन के बारे में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। तो इस क्वेश्चन का जो आपका सही उत्तर था वो था कथन एक और दो, दोनों ये आपके सत्य थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बनेगा बी। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें। बिल्लियाँ किस परिवार से संबंधित रखती हैं? जो बिल्ली होती है वो आपका होता है फिलेडी परिवार की। तो यहाँ पे जो है वो आपका बी सही उत्तर होगा। बिल्ली, शेर, चीता ये सभी जो इस, इस परिवार के अंदर आते हैं। प्रश्न नंबर छः आपका मैथ का क्वेश्चन था। तो यहाँ पे आपका राइट उत्तर होगा एक सौ अस्सी। हरियाणा के पहले महिला विश्वविद्यालय का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है आपका भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय। और ये है कहाँ पे? तो ये पड़ता है आपका सोनीपत के अंदर। प्रश्न नंबर सत्ताईस था आपका रीजनिंग का। इस क्वेश्चन का आपका सही उत्तर होगा ए अठारह, और सॉरी दोस्तों आठवां स्थान होगा। तो यहाँ पे जो वो आपका ए राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस ये आपका रीजनिंग का था। प्रश्न नंबर उनतीस देखिए, एक हज़ार बाइट डैश के लगभग इकाई के कहलाती है। तो जो आपका एक हज़ार बाइट होता है वो आपका एक हज़ार चौबीस के बी के बराबर होता है। तो ये आपका जो है सी आपका राइट आंसर होगा किलो बाइट। चंडीगढ़ की मुख्य योजना डैश के समरूप है। तो ये है आपकी मानव शरीर के। तो यहाँ पे बी जो है वो आपका सही उत्तर था। बहादुर सिंह जिन्होंने उन्नीस सौ अठहत्तर और उन्नीस सौ बयासी एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता एक भारतीय डैश है। तो ये क्या है? तो इनका खेल का नाम है गोला फेंक वाले। तो यहाँ पे जो है वो सी आपका सही उत्तर था। फिर ये आपको लाइन वाइज में लगाना था, तो इसका राइट आंसर आप देख लेना। तो आपका आ, क्या उत्तर होगा, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। फिर आपका प्रश्न नंबर तैंतीस देखिए, dash world wide web hypermedia का प्रकाशन करने के लिए एक भाषा है। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज भाषा का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे ए जो है आपका सही उत्तर होगा। इस क्वेश्चन का आपका सही उत्तर था ए सौ।
आज सीपीयू की गति है वो डैश में मापी जाती है। तो इस क्वेश्चन का आपका सही उत्तर होगा गीगा हर्ट्ज में। तो यहाँ पे जो है वो डी आपका राइट आंसर होगा। वर्तमान में हरियाणा में कितने जिले हैं? तो देखिए ये हरियाणा जीके का नॉर्मल क्वेश्चन है, यहाँ पे सही उत्तर होगा आपका ए बाईस। लास्ट में बना था आपका चरखी दादरी। सात पुरुष छह महिला एक समूह में, तो ये आपका मैथ का क्वेश्चन है, यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा सात सौ छप्पन। वेब सेवाओं का अर्थ डैश द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाएं हैं। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा वर्ल्ड वाइड वेब। और दोस्तों ये होता है आपका डब्लू डब्लू डब्लू, इसका फुल फॉर्म होता है world wide web. Ravi Kumar Dahiya ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस भार वर्ग में रजत पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है पैंसठ किलो भार वर्ग के अंदर। तो यहाँ सॉरी दोस्तों, रवि दहिया ने जीता है सत्तावन किलो भार वर्ग के अंदर और बजरंग पूनिया ने जीता था पैंसठ किलो भार वर्ग के अंदर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आपका सही उत्तर रहेगा सी, सत्तावन किलो भार वर्ग के अंदर। प्रश्न नंबर चालीस था आपका, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा आपका सात पॉइंट दो। प्रश्न नंबर इकतालीस, वर्ष 1955 में एस आर राव ने किस हड़प्पा स्थल की खुदाई शुरू की थी? तो ये की थी आपकी लोथल की। यहाँ पे सही उत्तर आपका डी था। प्रश्न नंबर बयालीस, कंप्यूटर के आईपी एड्रेस के साथ प्रत्येक कंप्यूटर को ईथरनेट के उपयोग हेतु एक अन्य यूनिक नंबर दिया जाता है, उसे डैश कहते हैं। तो उस नंबर को कहा जाता है मैक एड्रेस। तो यहाँ पे डी जो है वो आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर तिरालीस, तो यहाँ पे आपका ये रीजनिंग का क्वेश्चन था, सही उत्तर होगा आपका पचास मीटर। नीति आयोग द्वारा जारी एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 में हरियाणा का प्राप्त स्कोर क्या है? तो हरियाणा का जो प्राप्त स्कोर था वो था आपका सत्तावन। तो ए जो है वो आपका सही उत्तर होगा। फिर आपका हरियाणा जीके से क्वेश्चन था, डब्ल्यू एच बारह सत्तर Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university Hisar द्वारा जारी निम्नलिखित फसलों में से किसकी नई किस्म है? तो यह है आपकी गेहूं की। तो यहाँ पे सी जो है वो आपका सही उत्तर था। यह आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर सैंतालीस देखिए, हरियाणा में निम्नलिखित में से कौन सा परमवीर चक्र विजेता है? तो ये है आपका मेजर होशियार सिंह, इनका संबंध है सोनीपत से। प्रश्न नंबर अड़तालीस था, केंद्र सरकार की मंत्री परिषद केवल डैश के बाद अस्तित्व में आती है। तो ये आती है आपकी संसद का विश्वास जीतना। तो यहाँ पे सी जो है वो आपका सही उत्तर होगा। ये आपका प्रश्न नंबर उनचास है, तो यहाँ पे आपका सही उत्तर था सी जो है वो आपका राइट आंसर होगा।
प्रश्न नंबर पचास, तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आप सोल्यूशन कर लेना, ये आपका रीजनिंग का है। फिर प्रश्न नंबर इक्यावन देखना, निम्नलिखित समरूपता वर्णन कीजिए। तो आपको यहाँ पे समान देखना था, जैसे देश के अंदर राष्ट्रपति होता है उसी प्रकार से आपका राज्य के अंदर जो है वो राज्यपाल होता है। तो यहाँ पे बी जो है वो आपका राइट आंसर बनेगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव रक्त का सामान्य प्रचुंकन दाब होता है? तो ये होता है आपका आई 120 एम एम होता है। तो यहाँ पे बी जो आपका सही उत्तर होगा। पैरोल का क्या अर्थ होता है? तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर ए बनेगा, अपराधी का जमानत पर रिहा करना जो होता है वो आपका पैरोल कहलाता है। प्रश्न नंबर चौवन, रोगियों के दांत का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए दंत चिकित्सकों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला दर्पण किस प्रकार का होता है? तो देखिए आपका जो नाई है, जो डॉक्टर होते हैं, वो जो अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे सी जो आपका सही उत्तर होगा। ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है। फिर आपका देखिए यहाँ से रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा गया था, इस क्वेश्चन का जो आपका सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका दो और तीन। तो यहाँ पे जो है वो सही उत्तर था आपका डी, केवल दो और तीन ही अनुसरण करते हैं। फिर आपका प्रश्न नंबर सत्तावन, इस क्वेश्चन का सही उत्तर था आपका तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत। तो ए जो है वो आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर अठावन, गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को डैश घंटों के भीतर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए। तो ये होता है आपका चौबीस घंटे के अंदर। प्रश्न नंबर उनसठ, निम्नलिखित में से कौन सा रोग है जो जुएथोप्रोनिसिस का एक उदाहरण है? तो ये आपका राइट आंसर बी रहेगा इस क्वेश्चन का। प्रश्न नंबर साठ था आपका, केसरा राम ने अपने लघु कहानियों के किस संकलन हेतु 2020 का पंजाबी साहित्य के लिए दहन पुरस्कार जीता है? तो इन्होंने ये पुरस्कार जीता था जननी पोड के लिए। तो यहाँ पे जो है वो सी आपका सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर इकसठ, haryana police डैश हरियाणा सरकार के अंतर्गत आती है। तो ये आती है आपकी गृह विभाग के अंदर, और गृह विभाग किसके अंदर है? तो ये अनिल विज के पास है। प्रश्न नंबर बासठ था आपका, डैश आसानी से समझने योग्य डोमेन नामों को आईपी पतों में अनुदित करता है। तो ये करता है आपका डोमेन नाम सर्वर। तो यहाँ पे जो है वो डी सही उत्तर होगा इस क्वेश्चन का। फिर आपका प्रश्न नंबर तिरसठ था, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका छः पॉइंट पच्चीस। आपको त्रिभुजों की संख्या बतानी थी, यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका बी चौदह। प्रश्न नंबर पैंसठ था, 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा के किस जिले का साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो यहाँ पे आपका गुरुग्राम जो है वो राइट आंसर होगा। फिर आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था मैथ का, इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका इकतालीस बरस। प्रश्न नंबर सतासठ, पुलिस का जिला प्रशासन की अन्य एजेंसियों के साथ कार्य, तो राइट आंसर होगा आपका डी उपरोक्त सभी।
प्रश्न नंबर उनहत्तर, नाइट्रोजन स्थितिकरण लेग्यूम बैक्टीरिया है, तो ये होता है आपका राइजोबियम, और ये मटर के पौधे हैं वो इसके लिए उपयुक्त होते हैं। प्रश्न नंबर सत्तर, ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, यहाँ पे सही उत्तर आएगा आपका सी सी सी। ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन था, यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका चौबीस वर्ष। प्रश्न नंबर बहत्तर, हरियाणा में निम्नलिखित में से कौन सी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की नोडल एजेंसी है? तो ये है आपकी महिला एवं बाल विकास विभाग। तो यहाँ पे डी जो है वो आपका सही उत्तर था। फिर आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था, मिसिंग नंबर बताना था, यहाँ पे राइट आंसर था आपका जीरो, मिसिंग नंबर है। पैंथेरा लियो क्या है? तो ये आपका जो है वो शेर का नाम है, तो यहाँ पे जो सी आपका राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर पिचहत्तर था, अपघटन पर चूने का पत्थर डैश और कार्बन डाइऑक्साइड देता है, तो ये देता है आपका है कैल्शियम ऑक्साइड। तो यहाँ पे ए जो है वो आपका सही उत्तर था। प्रश्न नंबर छिहत्तर, haryana police का आदर्श वाक्य क्या है? तो यह है आपका सेवा सुरक्षा सहयोग। तो ये इस क्वेश्चन का सही उत्तर बी था। फिर प्रश्न नंबर देखिए सतहत्तर, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का सोलह। प्रश्न नंबर अठहत्तर, भारतीय जीव विज्ञान आंकड़ा केंद्र के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही उत्तर था आपका एक और दो दोनों आपके जो है वो सही थे। प्रश्न नंबर उनासी, यह व्यक्ति हरियाणा के गांधी के नाम से प्रसिद्ध है, तो आपके जो मूलचंद जैन हैं ये हरियाणा के गांधी के नाम से जाने जाते हैं। प्रश्न नंबर इक्यासी, हरियाणा राज्य में निम्नलिखित में से कौन से प्रकार के मुख्य जो है वो वन पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। तो यहाँ पे सी जो है वो आपका सही उत्तर था। प्रश्न नंबर चौरासी, भारतीय सरकारी एजेंसी जो आपराधिक आंकड़ों को एकत्रित करने और विश्लेषित करने के लिए उत्तरदायी है। तो फ्रेंड्स अगर इस क्वेश्चन का सही उत्तर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का उत्तर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। प्रश्न नंबर पिचासी, हरियाणा महिला विकास निगम के वर्तमान में अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये किया गया था बबीता फोगाट को और कविता देवी को। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर था सी, बबीता फोगाट। प्रश्न नंबर छियासी, डैश बिट्स की अधिकतम संख्या है जिससे एक माइक्रो प्रोसेसर एक बार में प्रोसेस करता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों अगर आपको आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। प्रश्न नंबर सतासी, क्यूवे क्यूबेकनो के अलगाववादी आंदोलन का संबंध है वो किससे था? तो ये था आपका कनाडा से। यहाँ पे बी जो है वो आपका सही उत्तर था।
ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन था। फिर ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है। फिर देखिए आपका हरियाणा जीके से, हरियाणा में निम्नलिखित में से किसे नए विभाग का गठन किया गया है? तो ये किया गया था नागरिक संसाधनों की सूचना। तो ये जो नया विभाग बनाया गया था, राइट आंसर था ए। प्रश्न नंबर इक्यानवे, ये आपका हरियाणा जीके का क्वेश्चन। दोस्तों इस क्वेश्चन में डाउट है तो अभी कंफर्म नहीं है ये क्वेश्चन। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर बानवे, चार्ल्स डार्विन द्वारा प्रकाशित कौन सी पुस्तक विकासवाद के अध्ययन में एक लैंडमार्क के रूप में चिन्हित है? तो ये इन्होंने पुस्तक लिखी थी on the origin of species. तो ये पुस्तक इन्होंने लिखी थी, राइट आंसर था डी। प्रश्न नंबर तिरानवे है, हरियाणा में केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्था डैश में स्थित है? तो ये है आपकी करनाल में। प्रश्न नंबर चौरानवे, ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर पिचानवे, डैश एक विशेष प्रकार की मेमोरी है जो रैम और रोम दोनों की तरह काम करती है। तो इस क्वेश्चन का जो आपका सही उत्तर होगा वो होगा फ्लैश मेमोरी। तो यहाँ पे बी जो आपका सही उत्तर था। प्रश्न नंबर छियानवे, एक प्रसिद्ध राजा को राय पिथौरी कहते हैं, तो ये कहते हैं पृथ्वीराज चौहान को। तो सही उत्तर होगा ए इस क्वेश्चन का। वायरलेस नेटवर्क में हब फंक्शन को वायरल राउट द्वारा किया जाता है, कभी कभी इसे डैश कहते हैं। तो हब होता है, इसे कहा जाता है स्विच। तो दोस्तों ये राइट आंसर होगा ए आपका। फिर आपका प्रश्न नंबर सौ, फोल्डर के सभी फाइलों का चयन करने के लिए आप डैश कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग कर सकते हैं। तो आपका सही उत्तर था कंट्रोल प्लस ए का। तो यहाँ पे जो आपका सही उत्तर सही था। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पूछे गए थे आपके haryana police female constable के अंदर मॉर्निंग शिफ्ट के अंदर क्वेश्चंस। तो आपको पेपर का लेवल कैसा लगा और आपके कितने ठीक थे आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में और ग्रुप में शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक करें, वीडियो में कमेंट करें। Thank you.